कि 56 into seventy five into sixty into eighty four into two hundred ten दिया हुआ है, two to the power P, three to the power Q, five to the power R into seven to the power S. तो इसकी वैल्यू क्या है? अब देखिए जो जल्दी जल्दी फैक्टराइज कर लेगा उसका फट से आंसर आएगा। इसको कुछ नहीं करना है, सबको प्राइम फैक्टर्स में ब्रेक करना है। तो देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ, इसको ध्यान समझिएगा। 56 मेरे दिमाग में देखते ही आ रहा है eight into seven, seventy five देखते ही मेरे दिमाग में आ रहा है three into twenty five, sixty देखते ही मेरे दिमाग में आ रहा है, देखो एक 2 होगा और एक 5 होगा और इसके साथ आप ध्यान रखो ये हो गया आपका 10, 10 के साथ बचेगा 6, सो फिर से एक 2 आएगा और एक 3 आएगा, ठीक है। या आप ऐसे सोच सकते हैं twelve into five, twelve into five, twelve क्या होगा आपका two into two into three और four into three into five. फिर 84 है, 84 को ध्यान से देखना, ये क्या है four into twenty one, twenty one को आप डायरेक्टली लिख सकते हो थ्री इंटू सेवन। फिर आपको मिल रहा है you know 210। अब 210 में एक 21 है तो देखो 3 और 7 तो आएगा ही आएगा, साथ में इसमें 10 है तो 10 के साथ आप देखो 2 भी आएगा और 5 भी आएगा। तो ये हो गया, सारे नंबर्स को मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब जरा मैं क्या कर रहा हूँ, 2 की सारी पावर्स को इकट्ठा करने जा रहा हूँ क्योंकि ये सारे अल्टीमेटली प्रोडक्ट्स में दिए हुए हैं। तो 8 क्या है आपका 2 टू द पावर 3, तो यहाँ 3 आ जाएगा, यहाँ 2 है ही नहीं है, यहाँ 2 और है, 5 हो गया, यहाँ 2 स्क्वायर है, 7 हो गया और यहाँ 2 है, 8 हो गया, यानी ये 2 टू द पावर 8 हो गया। प्रोडक्ट जब लेंगे इसका 3 की पावर में क्या देखो यहाँ 3 की पावर 1 है, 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 सब में 3 की पावर 1 1 आ रहा है, 3 टू द पावर 4 हो गया। 5 के बारे में बात करेंगे, 25 आपका 5 स्क्वायर है, यहाँ से एक 5 आया क्यूब हुआ, यहाँ से एक और आया 4 हुआ, यानी 5 टू द पावर 4 है। 7 की बात करेंगे तो एक यहाँ से आ रहा है, एक यहाँ से आ रहा है, एक यहाँ से आ रहा है, यानी 7 क्यूब आ रहा है। अब देखो आपको पी क्यू आर एस सारी वैल्यूज यहाँ से कंपेयर करके मिल गई कि पी की वैल्यू कितनी है 8, तो मैं लिख रहा हूँ 8 प्लस क्यू की वैल्यू कितनी है 4, एस की वैल्यू कितनी है 3 और आर की वैल्यू कितनी है आपकी 4। अब देखिए ये कितना हुआ twelve by three, twelve by three आपका क्या होता है 4, 4 प्लस 4 क्या होता है 8, तो ये आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन सिंपली ये है कि कौन कितना जल्दी इन गिवन नंबर्स को प्राइम फैक्टराइजेशन में ब्रेक कर पाएगा। बड़ा काम नहीं है, थोड़ी सी प्रैक्टिस अगर आपकी होगी तो बहुत आसानी से आप करोगे। फिर से मैं रिपीट कर दूंगा, आप कहो तो eight into seven, three into twenty five, two into two into three into five, four into three into seven, two into five into three into seven, ऐसे करके जैसे भी करना है करो, बट अल्टीमेटली ये है कि ये प्राइम फैक्टराइजेशन आपको लाना पड़ेगा ताकि आपको पी क्यू आर एस की वैल्यूज मिल जाए और उनको आप कैलकुलेट कर लो, ठीक है।